है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी कहते हैं और काफ़ इंटेस्टिंक वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्स करने वाले एक मिररलेस कामरा फूजी फिल्म की तरफ से जो न्यूली लॉंच्ट है XS10 और यह रहा उसका रिटेल पैकेजिंग इसमें आपको देखने मलते हैं किट लेंश जो है 16-80mm की F4.0 aperture के साथ और यहां पे lens में आपको देखने मलता है optical image stabilization और इस camera में भी कई सारे functions आपको देखने मलते हैं mm के साथ F4.0 aperture के साथ और पीचे की तरफ यहां पे आपको देखने मलते हैं उसके कई सारे instructions और box content जैसे हम इसे unbox करते हैं सबसे पहले आपको देखने मलता है उसका user manual और warranty guide और नीचे की तरफ यहां पे आपको देखने मलते हैं वो camera की actual body और नीचे की तरफ यहां पे आपको देखने मलते है type C 23.5 mm jack का cable एक type C data cable आपको देखने मलते हैं या फिर आप charging cable बोल सकते हो एक strap उन्होंने प्रोवाइड किया है और एक battery आपको देखने मलती है दूसरे compartment में यहां पे आपको देखने मलते है वो actual lens तो सबसे पहले उन्होंने user manual यहां पे प्रोवाइड किया है उसी के साथ नीचे की तरफ यहां पे वो actual lens आपको देखने मलती है और एक hood का attachment में उन्होंने यहां पे प्रोवाइड किया है यह सारी चीज़े आपको box के अंदर देखने मलती है यहां पे camera को setup करने के लिए बस आपको यहां पे battery insert करनी है और इसमें language time सारी चीज़े setup करनी है यहां पे सबसे पहले हम बढ़ते हैं इसके build quality की तरफ तो यहां पे आपको plastic और magnesium alloy का build देखने मलता है जो इसे काफी light weight बनाते है और अगर weight की मैं बात करो तो सिफ उसे 465 grams का यह camera है जो काफी light weight इसे बनाता है और यहां पे अगर मैं इसके grip की बात करो तो काफी sturdy grip आपको यहां पे provide की है और यहां पे lens mount की बात करें तो आपको X mount lens यहां पे उन्होंने provide किया है और यहां पे 3 inch की LCD display आपको देखने मलते है multi angle view के साथ तो इसे आप जिस angle में चाहे उस angle में यहां पे mode सकते हो especially vlogging अगर आप कर रहे हो तो उसके लिए यह काफी जादा helpful हो जाते है औ और नीची की तरफ यहां पे आपको देखने मलता है उसका memory card का slot और battery compartment और left hand side में यहां पे आपको देखने मलता है HDMI port जो एक micro HDMI port है type C port आपको देखने मलता है जिसकी help से आप external headphones connect करके आपके वीडियो को monitor कर सकते हो mic का input provide किया है जिसकी help से external mic यहां पे आप connect कर सकते हो और उसी के साथ नीची की तरफ यहां पे आपको उसका speaker देखने मलता है एक छोटा सा mini speaker है अगर आप videos monitor कर रहे हो तो directly आप camera की help से भी sound सुन सकते हो और इसका सबसे unique feature मुझे लगा जो है इसका pop-up flash और directly आप flash की help से काफी अच्छी तरीके से यहां पे images capture कर सकते हो और guys फिरम इसके सबसे crucial component की तरफ जो है इसका sensor सो यहां पे आपको देखने मलता है 26.1 megapixel का back illuminated image sensor जो आता है यहां पे X-Trans CMOS 4 के साथ प्लस यहां पे आपको ultrasonic vibration function देखने मलता है जो यहां पे sensor cleaning में इससे help करता है और भाई सबसे important बात मतलब यहां पे यहां पे यह आता है 5 axis IBIS के exactly होता क्या है जो है in body image stabilization मतलब अगर आपका camera shake हो रहा है जब भी आप images capture कर रहे हो या फिर यहां पे video record कर रहे हो तो यह जो 5 axis image stabilization है काफी बढ़िया तरीके से आपके videos और images यहां पे capture कर लेता है फिर हम बढ़ते है इसके image capture capability की तरफ तो यहां पे आप काफी बढ़िया images इ देखने मिलते है और उसे आप काफी बढ़िया तरीके से use कर सकते हो basically filter यहां पे आपको देखने मिलेगा मतलब बस आपको image यहां पे click करना है और directly आप social media पे उसे upload कर सकते हो और जी हा अगर image capture की यहां पे बात आती है तो raw uncompressed image भी आप यहां पे capture कर सकते हो तो बस आपको कई सारे focus points देखने मलते हैं जिसे आप single focus point पे भी select कर सकते हो और अगर आपको चाहिए तो यहां पे scrolling knob है उसकी help से full display मतलब full frame जो है यहां पे focus में रख सकते हो और यहां पे इसकी help से काफी अच्छे images आपके capture हो जाएंगे तो यहां पे multi focus points काफी बढ़िया तरीके से आप उसे customize कर सकते हो और plus guys यहां पे हमने images भी capture किये है और यहां पर film simulation की help से हमने total 8 images यहां पे capture किये तो आप देख सकते हो यहां पर वो सारे images और pause करके देख सकते हो different images में अलग-अलग filter की help से कैसे यहां पे image capture हो चुके है और plus यहां पर outdoor lighting condition में भी image capture किये वो के mode में यहां पर आप image capture कर सकते हो और indoor lighting condition में यहाँ पर image capture किये low light में भी same condition में यहाँ पर image capture किया है और यह सारे images जो यहाँ पर capture किये काफी बढ़िया तरीके से आते है especially मुझे इसका film simulation mode काफी जादा अच्छा लगा और फिर हम बढ़ते इसके video capture capability की तरफ तो जी हाँ आप इसमें capture कर सकते हो 4K at 30fps 8 bit recording format में अगर आप internal recorder यूज कर रहे हो और अगर आप external record कर रहे हो तो 4K at 30fps 10 bits पे भी आप इस पर record कर सकते हो जो काफी बढ़िया बात है फुल HD आप record कर सकते हो high speed recordings के साथ जहाँ पर आप 240fps तक यहाँ पर record कर सकते हो तो यहाँ पर हमने कुछ video samples भी देखे है जिने हम बाद में देखेंगे और प्लस यहाँ पर आपको F-log recording का भी option देखने मलता है जिसे आप बाद में color grade कर सकते हो आपके हिसाब से तो यहाँ पर हमने कुछ videos इसमें record किये है outdoor lighting condition में indoor lighting conditions में और low light में तो यहाँ पर वो सारे वीडियो आपको display हो जाएंगे तो यहाँ पर हम record कर रहे है low light condition में और यहाँ पर 4K at 30fps पर यह recording चल रही है कोई भी external mic यहाँ पर हमने connect नहीं किया है यहाँ पर low light में भी काफी बढ़ी है इसकी video quality आने चाहिए और यहाँ पर हम record कर रहे है 4K at 30fps और यहाँ पर जो image quality और audio quality दोनों भी काफी अच्छे आने चाहिए और plus guys मैंने high speed recordings की भी यहाँ पर बात की ती तो जी हाँ आपने उसमें भी video record किये है तो यहाँ पर आप देख सकते हो उस video को जी हाँ guys आप इसकी help से काफी बढ़िया तरीकी से video record कर सकते हो high speed recordings भी और 4K at 30fps भी सो भाई यहाँ पर हमने image capture की बात कर ली video recordings की बात कर ली अभी हम बात करेंगे इसके lens की सो यहाँ पर आपको देखने मलता है 16 to 80 mm का lens जो आता है f4.0 aperture के साथ और maximum 22 aperture के साथ यहाँ पर उन्हाने provide किया है और यहाँ पर आपको wide angle view देखने मलता है इस particular lens में optical image stabilization के साथ आता ह है और यहाँ यहाँ पर आपको dedicated rig देखने मलती है जिसकी help से आप aperture यहाँ पर काफी आसानी से adjust कर सकते हो और अभी हम बढ़ते इसके external attachments की तरफ तो जी हाँ आप externally इसके उपर flash भी attach कर सकते हो तो यहाँ पर flash भी attach कर सकते हो और flash भी काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर work करता है compatible flash आप यहाँ पर purchase कर सकते हो और externally आप यहाँ पर display connect कर सकते हो external mics connect कर सकते हो headphones connect कर सकते हो video monitoring के लिए यहाँ पर जितने भी सारे external connection वाले features है वो सारे यहाँ पर आपको देखने मिलते हैं जी हाँ सबसे important बात मतलब हमने इसे gimbal पर भी mount किया था यह काफी lightweight है gimbal पर काफी बढ़िया तरीके से fit हो जाता है और काफी अच्छी recording और steady recording से आप कर सकते हो gimbal की भी help से जी हाँ guys काफी बढ़िया camera है Fujifilm XS10 और जितना में बात करूँ उतना कम ही है इस particular camera के बारे में और इस वीडियो में मैं पूरी तरीके से तो इसे cover नहीं कर सकता काफी बढ़िया यहाँ पर customization buttons उन्होंने provide की है जिन्हें आप easily access कर सकते हो customizable चार buttons आपको देखने मिलते है रिग में उसे आप customize कर सकते हो यहाँ पर जो lens उन्होंने provide किये इस particular camera के साथ वो भी काफी अच्छी है आप body भी purchase कर सकते हो जैसे मैंने बताया 18-55mm का kit lens ले सकते हो यहाँ फिर 16-80mm का lens ले सकते हो OIS के साथ आता है और यहाँ पर मैं तो personally आपको 16-80mm ही यहाँ पर suggest करूँ और अगर मैं इसके pricing की बात करूँ तो सिर्फ body आपको मिल जाते है 99,999 रुपीज की price में और यहाँ पर 16-55mm के lens की बात करें तो वो आपको मिल जाता है यहाँ पर 1,34,999 की price में और जो मेरे पास particular है 16-80mm की kit lens वो आपको मिल जाती है यहाँ पर with body but obvious 1,49,999 रुपीज की price में यही जो pricing है यह company की pricing है और अगर आप local store से इसे purchase करते हो तो जी हाँ आपको काफी बढ़िया इन भेतरी discount यहाँ पर देखने मिलने वाला है अगर किसी को online purchase करना है तो link में नीचे description में drop कर दूँगा और local purchase करना है तो हाँ पर आपको काफी बढ़िया discount यहाँ पर मिलने वाले है अगर आपको वीडियो पसंद आते है तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तों और एक important बात प्लीज मेरे Facebook पेज और Instagram पेज भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते है अगले वीडियो में तब तक किर दोस्तों